Hello friends, welcome back to my channel your education guide. दोस्तों, अगर आपका भी इन बैंकों में खाता है तो 30 नवंबर तक हर अकाउंट होल्डर को 5 लाख रुपए मिलेंगे। क्या है ये न्यूज़ अपडेट, जानेंगे आज की इस वीडियो में। वीडियो से आखिर तक जुड़े रहिए। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों, इस कैटेगरी में बहुत सारे बैंक शामिल हैं जिन्हें कि आरबीआई ने मॉरेटोरियम पर डाला है। कुछ बैंकों में 90 दिन की अवधि बढ़ सकती है क्योंकि रिजर्व बैंक बट्टे खाते में चल रहे बैंकों के मर्जर, अरेंजमेंट और रीस्ट्रक्चरिंग स्कीम पर काम कर रहा है। अभी देश के कई कोऑपरेटिव बैंक रिजर्व बैंक के मॉरेटोरियम पर चल रहे हैं। इन बैंकों में हुए फर्जीवाड़े के बाद रिजर्व बैंक ने प्रतिबंध लगा दिया था। ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि सरकार ने 1 सितंबर 2021 की तारीख तय की है, जब से लेकर अगले 90 दिन के अंदर जमाकर्ताओं को मॉरेटोरियम के तौर पर 5 लाख रुपए मिलेंगे। इसका मतलब हुआ कि 30 नवंबर 2021 तक इन बैंकों के जमाकर्ताओं को उनके पैसे वापस मिल सकते हैं। केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने इस बाबत 27 अगस्त 2021 को एक सर्कुलर भी जारी किया है। वित्त मंत्रालय ने कहा है कि deposit insurance and credit guarantee corporation act 2021 के सेक्शन 1 के तहत सब सेक्शन 2 के मुताबिक केंद्र सरकार ने सितंबर 2021 की पहली तारीख को इन कानून के प्रोविजन को लागू किया है। इससे उन सभी जमाकर्ताओं को 5 लाख रुपए मिलेंगे जिन बैंकों को रिजर्व बैंक ने मॉरेटोरियम पर रखा है। 5 लाख रुपए की राशि उन बैंकों के जमाकर्ताओं को भी मिलेगी जो कि बैंक डिपॉजिट गारंटी एक्ट पारित होने से पहले ही मॉरेटोरियम पर चल रहे थे। चलिए समझते हैं कि ये 5 लाख का क्या हिसाब है। रिजर्व बैंक अभी डूबे बैंकों के रीस्ट्रक्चरिंग स्कीम पर काम कर रहा है, लिहाजा वो DICGC को कह सकता है कि ग्राहकों को 5 लाख रुपए देने की अवधि और 90 दिन बढ़ा दिए जाएं। ऐसी कंडीशन में हो सकता है कि 90 दिन के बदले जमाकर्ताओं को 180 दिन में 5 लाख रुपए मिलें। अवधि बढ़ने का सीधा मतलब है कि बट्टे खाते में गए बैंकों को किसी बड़े बैंक के साथ मर्ज कर दिया जाए ताकि बैंकों को अपनी जमा राशि पाने में आसानी हो सके। और जो बैंक अभी रिजर्व बैंक के मॉरेटोरियम पर चल रहे हैं उनमें गुना, मध्य प्रदेश स्थित गृह कोऑपरेटिव बैंक, विजयवाड़ा स्थित डेक्कन अर्बन कोऑपरेटिव बैंक और नासिक स्थित इंडिपेंडेंस कोऑपरेटिव बैंक के नाम शामिल हैं। चलिए अब ये भी जानते हैं कि किसे और कैसे मिलेगा पैसा। वित्त मंत्रालय ने इसके लिए 90 दिन की अवधि को 45-45 दिनों के दो हिस्सों में बांट दिया है। बट्टे खाते में नए बैंक शुरुआती 45 दिन में अपने जमाकर्ताओं के रिकॉर्ड जुटाएंगे और इन सूचनाओं को को देंगे। अगले तीन दिन में ये संस्था इन सभी क्लेम को प्रोसेस करेगा और ग्राहकों को पाँच लाख रुपए लौटाएगा। वित्त मंत्री पहले ही कह चुकी हैं कि पहले इंश्योरेंस के तहत डूबे पैसों को पाने के लिए आठ से दस साल इंतजार करना पड़ता था, लेकिन अब यही काम नब्बे दिन के भीतर पूरा हो जाएगा। बैंकों में जमा मूलधन और ब्याज के रूप में ग्राहकों को पाँच लाख रुपए दिए जाने का प्रोविजन है। इसका सबसे बड़ा फायदा पीएम बैंक को मिलेगा। देखा जाए तो देश के लगभग 50 बैंक रिजर्व बैंक के मॉरेटोरियम में आए हैं, जिन्हें कि डिपॉजिट स्कीम का लाभ दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये था आज का हमारा वीडियो रिजर्व बैंक की तरफ से। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।